Hello everyone, most welcome to our channel PSTET and CTET preparation. तो आज हम स्टार्ट करते हैं और कंटिन्यू करते हैं हमारे इंग्लिश के सिलेबस को। जैसे कि आप सबको पता है कि CTET में अगर आप पेपर वन दे रहे हो, जो पेपर वन के स्टूडेंट हो या फिर पेपर टू के स्टूडेंट्स हो, तो इंग्लिश आपके लिए एज अ लैंग्वेज है, वो आप पे डिपेंड करता है कि आप उसको as a language first choose करते हो या सेकंड चूज़ करते हो। तो इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम डिस्कस कर चुके हैं हमारे प्रीवियस वीडियो में, जिसमें हमने डिस्कस किया था सिलेबस को कि इंग्लिश के कौन-कौन से टॉपिक्स हमें कवर करने हैं, pedagogy के कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जो आपके सिलेबस को कवर करते हैं, आप एज अ लैंग्वेज फर्स्ट अगर उसको लेते हैं तो क्या बेनिफिट्स हैं, कौन-कौन से टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। तो ये सब चीज़ें हमने डिटेल में वहाँ डिस्कस की थी। तो आज बिल्कुल हमारे फर्स्ट टॉपिक के साथ कंटिन्यू करते हैं, स्टार्ट करते हैं हमारे सिलेबस को। तो जैसे कि आप सबको पता है कि ये हमारा सेकेंड लेक्चर है और इसमें हम हमारा फर्स्ट जो टॉपिक है इंग्लिश के लिए वो स्टार्ट कर रहे हैं। और ये जो है वो स्पेशली CTET के स्टूडेंट्स के लिए है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि PSTET और CTET दोनों में हमें डिफरेंट डिफरेंट थोड़ा सा हम अलग ही दोनों को डिस्कस कर रहे हैं, दोनों के लिए डिफरेंट सेशन आपके लिए स्टार्ट किए गए हैं, क्योंकि दोनों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा बहुत डिफरेंस ज़रूर हमें देखने को मिलता है। तो इस बात को हमने ध्यान में रखा और बिल्कुल डिफरेंट सेशंस आपके लिए स्टार्ट किए गए। अगर आप PSTET को भी प्रिपेयर कर रहे हैं साथ ही, तो बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूँगी कि PSTET का जो सिलेबस है वो psychology का, मैथमेटिक्स का, अगर हम बात करें पंजाबी का, बिल्कुल स्टार्ट हो चुका है। तो अगर अभी तक आपने स्टार्टिंग नहीं की तो आप कर सकते हैं, it will be beneficial for you. Similarly हम CTET के भी जो सेशंस हैं वो स्टार्ट कर चुके हैं। सब्जेक्ट्स आपके सिलेबस कंटिन्यू स्टार्ट हो चुका है, psychology का सिलेबस आपका स्टार्ट हो चुका है, इंग्लिश का हम कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट आपको वहीं पे अवेलेबल नज़र आएगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आपके लिए इन्फॉर्मेशन है कि अगर अभी तक आपने हमें फॉलो नहीं किया है Instagram पर, Facebook पर या फिर Telegram channel को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको कहा था कि फुल सिलेबस कवर करने के साथ-साथ आपको नोट्स और पीडीएफ्स भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो इस बात को बिल्कुल ध्यान में रखा जा रहा है। बिल्कुल आपको time to time proper notes और पीडीएफ सेंड की जाती हैं हमारे Telegram channel पर। तो अगर आप भी नोट्स लेना चाहते हैं, जब पीडीएफ्स लेना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल आज हम learning and acquisition को स्टार्ट करेंगे। CTET की इंग्लिश का फर्स्ट टॉपिक है learning and acquisition, जिसको हम स्टार्ट करेंगे और इसकी पीडीएफ भी आपको Telegram groups में सेंड कर दी जाएगी और इन तीनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप चाहें तो जाकर फॉलो कर सकते हैं। तीनों ही आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हैं। अदरवाइज़ अगर आप सर्च करेंगे तो बिल्कुल सेम नेम से आपको अवेलेबल होगा हमारा Instagram भी पेज भी और हमारा Facebook page भी। क्लियर? तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं हमारे CTET का फर्स्ट टॉपिक जो कि learning और acquisition. स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट टॉपिक को, फर्स्ट चैप्टर को, जो रहने वाला है CTET के उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो इसको क्रैक करना चाहते हैं और पेपर वन या पेपर टू के स्टूडेंट्स हैं। क्लियर? तो बात करते हैं, स्टार्ट करते हैं। लर्निंग और एक्विजिशन टॉपिक का नेम आप सबको अच्छे से क्लियर होगा। और बात अगर हम करें, सबसे पहले एक इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में डिस्कस करते हैं। हम डिस्कस करेंगे लैंग्वेज के बारे में कि लैंग्वेज क्या होती है। देखिए, लैंग्वेज मतलब भाषा। जो आपके सामने डेफिनेशंस लिखी हुई हैं, इन सब चीज़ों को ज़रूर देखेंगे, बट आपको एक बार ज़रूर ईजी वे में ज़रूर बताना चाहूँगी कि भाषा क्या है। मैं आपके साथ बात कर रही हूँ, एक लैंग्वेज में कर रही हूँ। कौन सी लैंग्वेज में बात कर रही हूँ? हिंदी लैंग्वेज में बात कर रही हूँ। इस लैंग्वेज के द्वारा मैं अपने जो थॉट्स हैं या फिर अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो एक ज़रिया है, एक सिस्टम है जिसके द्वारा हम आपस में बात करते हैं, एक दूसरे से अपने व्यूज़ शेयर करते हैं। क्लियर? अगर हम इंग्लिश में बात करें तो इंग्लिश लैंग्वेज को यूज़ करेंगे। अगर जैसे अब मैं आपसे हिंदी में बात कर रही हूँ तो हिंदी लैंग्वेज को यूज़ करेंगे। क्लियर? तो ये सब चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। बट इन दोनों को यूज़ हम करते हैं एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट में, एक प्रॉपर रूल्स और ग्रामर के रूल्स को ध्यान में रख कर हम इसको यूज़ करते हैं। हर एक लैंग्वेज की अपनी स्क्रिप्ट होती है, उस उस स्क्रिप्ट में हमें बहुत सारे ग्रामर्स के रूल्स, फॉर्मूलाज ये सब देखने को मिलता है। क्लियर? तो चलिए देखते हैं, हमने यहाँ सामने अगर हम पढ़ें तो हमें क्या नज़र आता है कि लैंग्वेज क्या है। A system of communication use by a particular country और कम्युनिटी। मतलब लैंग्वेज क्या है, एक सिस्टम है। कैसा सिस्टम है? कम्युनिकेशन करने के लिए सिस्टम है, संवाद करने के लिए सिस्टम है, बातचीत करने के लिए एक सिस्टम है लैंग्वेज, जो कि यूज़ किया जाता है। किसके द्वारा यूज़ किया जाता है? एक पर्टिकुलर कंट्री के द्वारा, देश के द्वारा, या फिर कम्युनिटी मतलब समुदाय के द्वारा। तो बिल्कुल ये चीज़ हमें यहाँ पे देखने को मिलती है कि एक पर्टिकुलर देश की, जैसे कि चाइना की अगर हम बात करें या जर्मनी के, मतलब हर एक देश की अपनी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज होती है और हमारे देश की लैंग्वेज क्या है? हिंदी है। क्लियर? तो ये चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिलती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें, it is the expression of meaningful words. तो बिल्कुल ये एक एक्सप्रेशन होता है, लैंग्वेज एक एक्सप्रेशन है किस चीज़ का? मीनिंगफुल वर्ड्स का। तो बिल्कुल एक मीनिंगफुल कन्वर्सेशन यहाँ से हमें, मीनिंगफुल वर्ड्स यहाँ से हमें देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कुछ और चीज़ें हमें यहाँ पे हमें माइंड में रखनी है लैंग्वेज को लेकर। तो we use language to express our thoughts and it is a systematic arrangement. जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि जो लैंग्वेज होती है वो हम यूज़ क्यों करते हैं, ताकि हम अपने थॉट्स को, अपने विचारों को रिप्रेजेंट कर सकें, ताकि हम अपने व्यूज़ को रिप्रेजेंट कर सकें। जैसे कि मैं अपनी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर रही हूँ, As with a help of language, Hindi language के हेल्प से या इंग्लिश लैंग्वेज के हेल्प से, ठीक है। तो यहाँ पे हम लैंग्वेज को यूज़ करते हैं अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करने के लिए और इसे हम क्या कहते हैं, सिस्टमेटिक अरेंजमेंट कहते हैं, क्योंकि हर एक लैंग्वेज की अपनी स्क्रिप्ट होती है, क्लियर, जैसे कि मैंने आपको बताया। और इंग्लिश लैंग्वेज की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा इसके बारे में कुछ नॉलेज है जो हमें होनी चाहिए। देखिए नंबर ऑफ वोवल्स कितने होते हैं, हम सबको पता है कि नंबर ऑफ वोवल्स कितने होते हैं, फाइव होते हैं। बट उन फाइव वोवल्स के जो साउंड होते हैं वो कितने होते हैं, ट्वेंटी होते हैं। Number of vowels English language में फाइव होते हैं, बट उनके साउंड्स कितने होते हैं, ट्वेंटी होते हैं। अगर नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स की बात की जाए तो वो हमें कितने देखने को मिलते हैं, ट्वेंटी वन, बट उनके जो साउंड्स होते हैं वो ट्वेंटी फोर होते हैं। तो ओवरऑल जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं वो ट्वेंटी सिक्स होते हैं, बट उनके जो साउंड होते हैं वो कितने होते हैं, फोर्टी फोर। किस लैंग्वेज की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज की बात कर रहे हैं। तो बिल्कुल यहाँ से क्वेश्चन आता है, इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर इस चीज़ को हम ध्यान में रखेंगे, माइंड में रखेंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए इसके बाद हम बात करें लैंग्वेज फैमिलीज़ की। तो लैंग्वेज फैमिलीज़ की यहाँ पे बात की जा रही है। ऐसा माना जाता है कि सिक्सटीन हंड्रेड जो लैंग्वेजेस हैं, मतलब सोलह सौ जो भाषाएं हैं वो हमारे इंडिया में, हमारे भारत में बोली जाती हैं। ऐसा कैसे? देखिए बिल्कुल कॉमन सी बात है कि हमारे भारत में अलग-अलग राज्य में अलग-अलग भाषाएं हमें देखने को मिलती हैं। राजस्थान में हमें राजस्थानी देखने को मिलती है, पंजाब में पंजाबी देखने को मिलती है। तो बिल्कुल अलग-अलग भाषाएं अलग-अलग राज्यों में हमें देखने को मिलती हैं। क्लियर? तो पूरे भारत में ट्वेंटी टू मेजर लैंग्वेजेस हैं। मतलब चलिए इससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि भाषा मतलब लैंग्वेज और बोली, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। भाषा और बोली, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। भाषा क्या होती है? जिसकी अपनी स्क्रिप्ट हो वो भाषा होती है, मतलब लैंग्वेज होती है। भाषा की अगर हम बात करें, जिसके मैं यहाँ पे हिंदी भाषा ले रही हूँ या फिर आप इंग्लिश ले सकते हैं, क्लियर। और बोली की अगर हम बात करें तो बोली क्या होती है, तो वो जिसकी अपनी स्क्रिप्ट नहीं होती वो बोली होती है। सिंपल वर्ड्स में वो जिसकी अपनी लिपि होती है वो भाषा होती है, और जिसकी अपनी लिपि नहीं होती वो बोली होती है। यहाँ पे अगर हम बात करें, हम हरियाणवी को ले सकते हैं एज एग्जाम्पल, सॉरी, हम हरियाणवी को ले सकते हैं एज एग्जाम्पल। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हिंदी भाषा की अपनी एक लिपि है। कौन सी लिपि है? देवनागरी लिपि है। बट हरियाणवी लैंग्वेज की कोई भी लिपि नहीं है। तो इसका मतलब हरियाणवी एक बोली है, एक आ, हम कह सकते हैं इसको इंग्लिश में अगर हम ट्रांसलेट करें तो डायलेक्ट है, बट जो हिंदी है वो एक भाषा है क्योंकि इसके अपने एक रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, लिपि है। क्लियर? स्क्रिप्ट जिसके हमें देखने को मिलती है। बट कुछ भाषाएं ऐसी भी होती हैं जो बोली भी होती है, डायलेक्ट्स भी होती हैं और जो लैंग्वेज भी होती है। The best example is Punjabi.
तो पंजाबी एक ऐसी लैंग्वेज है जहाँ पे हमें इसकी लिपि भी देखने को मिलती है, तो इसे रिप्रेजेंट किया जाता है एक लैंग्वेज की तरह। लिपि हमें यहाँ पे कौन सी देखने को मिलती है? गुरमुखी लिपि। और साथ ही में अगर हम बात करें तो ये एक बोली भी है। क्लियर? तो कुछ ऐसी भाषाएं होती हैं जो बोली भी होती हैं और लिपि भी होती हैं। अदरवाइज हमारे माइंड में एक कॉन्सेप्ट ज़रूर बैठना चाहिए जिसकी अपनी लिपि, अपनी स्क्रिप्ट है, that is known as language, और जिसकी अपनी लिपि या फिर स्क्रिप्ट नहीं है, that is known as dialect और बोली। क्लियर? तो बिल्कुल इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। हमारे देश में 22 मेजर लैंग्वेजेस हैं, बिल्कुल जिसके बारे में मैंने अभी अभी आपको बताया, मतलब 22 ऐसी भाषाएं हमारे देश में हैं जिसकी एक पर्टिकुलर लिपि हमें देखने को मिलती है। और टोटल हमारे पास कितनी स्क्रिप्ट है, मतलब कितनी लिपियां हमें देखने को मिलती है, 13। क्लियर? तो बिल्कुल ओवरऑल हमारे पास जो 720 हैं वो डायलेक्ट्स मतलब बोलियां देखने को मिलती हैं इंडिया में। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं इंग्लिश लैंग्वेज की। अगर फैमिली की बात करें कि इंग्लिश लैंग्वेज किस फैमिली का पार्ट है, किस फैमिली में उसको रखा जाता है, तो बिल्कुल इंडो यूरोपियन वहाँ पे हमें देखने को मिलता है। क्लियर? तो ये बात भी हमें अपने माइंड में रखनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें, कुछ लैंग्वेजेस होती हैं, बहुत सारे ऐसे पर्सनस होते हैं जैसे कि हम इंग्लिश भी बोल सकते हैं, हिंदी भी बोल सकते हैं, अगर आप पंजाब से बिलोंग करते हैं तो आप पंजाबी भी बोल सकते हैं। तो एक पर्सन हो सकता है सिर्फ एक लैंग्वेज बोल सकता हो, एक पर्सन एक से ज़्यादा लैंग्वेज भी बोल सकता है। वो पर्सन जो दो लैंग्वेज को बोल सकता है, मतलब फॉर एग्जांपल हिंदी और इंग्लिश दोनों उसको अच्छे से आती हैं, वो दोनों को अच्छे से बोल पाता है, यूज़ कर पाता है, तो वो क्या होगा, बाइलिंगुअल होगा। क्लियर? नेक्स्ट अगर हम बात करें, जो पर्सन पाँच से दस भाषाओं को के बारे में जानता है, पाँच से दस भाषाएं वो बोल सकता है, उसे हम क्या कहते हैं, पॉलीग्लोट। तो बिल्कुल ये सब चीज़ें हमें माइंड में रखनी है। नेक्स्ट अगर हम बात करें मल्टीलिंगुअलिज्म, तो ये हमें क्या चीज़ बताता है? तो मल्टीलिंगुअल क्या, यहाँ पे हम बात करें मल्टीलिंगुअल क्या होता है, मतलब अलग अलग जगह पर जो लोग अलग अलग भाषाएं यूज़ करते हैं। ये हम कैसे कह सकते हैं, जैसे क्या होता है, जैसे एक बच्चा है, आजकल हमें देखने को मिल रहा है, अगर आप पंजाब आप पंजाब के हैं तो आप अच्छे से समझ पाएंगे। तो जैसे वो घर में पंजाबी यूज़ करते हैं, क्लियर, स्कूल में रूल्स बने हुए हैं, रेगुलेशंस बने हुए हैं कि आपने यहाँ पे हिंदी या इंग्लिश के अलावा किसी और लैंग्वेज में बात नहीं करनी। जब बहुत सारे, सिर्फ पंजाब में नहीं, बहुत सारे और स्टेट्स की अगर हम बात करें तो ऐसा हमें देखने को मिलता है स्कूल्स में इंग्लिश बोलना कंपलसरी होता है और घर में वो हिंदी या पंजाबी या कोई भी और लैंग्वेज वो यूज़ करते हैं। तो ऐसा होता है कि अलग अलग जगह पर जब अलग अलग भाषाएं यूज़ की जाती है तो उसको मल्टी लैंग्वेज मल्टीलिंगुअल कहा जाता है। क्लियर? तो बिल्कुल यहाँ पे हमें ध्यान रखना चाहिए कि हमें बच्चों के साथ कोऑपरेट करना चाहिए ताकि वो अच्छे से प्रिपेयर हो सके।
नेक्स्ट यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि use of more than two one और two languages increase cognitive and pedagogical efficiency. तो बिल्कुल ये चीज़ बिल्कुल सही हम कहेंगे कि एक या एक से ज़्यादा अगर हम लैंग्वेजेस को यूज़ करते हैं तो ये हमारे कॉग्निटिव डेवलपमेंट के लिए और पैडागोजी के लिए, पैडागोजिकल एफिशिएंसी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, अच्छे से इनका विकास हो सक हो जाता है। चलिए ये हमें अब तक पता चला कि लैंग्वेज क्या होती है, लैंग्वेज के बारे में हमने देखा। अब जो टॉपिक है उस पे आते हैं। हमारा जो टॉपिक है वो कौन सा है, Learning and Acquisition. सबसे पहले मैंने आपको लैंग्वेज के बारे में क्यों बताया, मैंने आपको लैंग्वेज के बारे में इसलिए बताया क्योंकि हमें एक्विजिशन के बारे में जब पढ़ना है तो हमें ये चीज़ देखनी है कि बच्चे एक्विजिशन मतलब खुद भाषा को सीखता है, खुद अपने आप भाषा ग्रहण कर लेता है, तो उस भाषा के बारे में पहले हमें पता होना चाहिए। तो बिल्कुल सबसे पहले देखते हैं, जानते हैं और समझते हैं कि एक्विजिशन क्या होता है। एक्विजिशन क्या होता है, देखिए ये तो बिल्कुल क्लियर है कि बच्चा जन्म लेते ही बोलना नहीं शुरू कर देता। जो सबसे पहले वो स्टार्ट करता है बेबलिंग से, तो ब ब धीरे धीरे वो बोलने लगता है। तो धीरे धीरे जब वो बोलने लगता है, अपने पेरेंट्स को बोलते हुए देखता है, उनको उनसे सीखता है, जो लैंग्वेज वो बोल रहे हैं बिल्कुल उनकी तरह बोलने की कोशिश करता है अपनी मदर टंग को। ये चीज़ हमें देखने को मिलती है। अगर कोई पंजाब से है तो वो बच्चा हमें पंजाबी बोलता हुआ नज़र आता है। अगर कोई, अगर हम बात करें तमिल से है तो वो तमिल बोलता हुआ नज़र आता है, क्योंकि वो लैंग्वेज रूल्स और रेगुलेशंस में नहीं सीखता, वो अपने पेरेंट्स को जैसे वो बोलते हैं उनकी तरह वो भी बोलना शुरू करता है, उनसे सीखता है, एक्विजिशन करता है, एक्वायर करता है। जब language, when a language is learn naturally, तो बिल्कुल ये नेचुरली सीखी जाती है, बेसिक सा होता है एक नेचुरल इन्वायरमेंट में जब एक बच्चा लैंग्वेज को ग्रहण करता है, जैसे कि उसके मम्मी पापा कैसे बोल रहे हैं, उसके पेरेंट्स कैसे बोल रहे हैं, उसके फैमिली मेम्बर्स कैसे बोल रहे हैं, तो बिल्कुल उनको कॉपी करता है, एक नेचुरल इन्वायरमेंट में सीखता है। पेन पेपर लेके एक बच्चा फर्स्ट लैंग्वेज को अपनी मदर टंग को नहीं सीखता, ये चीज़ हम सबको क्लियर है। विदाउट सिस्टमेटिक प्रैक्टिस, तो बिल्कुल ग्रामर को यहाँ पे वो नहीं देखता कि मुझे यहाँ पे कौन सी ग्रामर का कौन सा रूल लगाना है, बिल्कुल ये चीज़ हमें पता है कि वो बिल्कुल ऐसे सिस्टमेटिक प्रैक्टिस के बिना ये लैंग्वेज को एक्वायर करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि अगर कोई पंजाब में है तो वो अपने पेरेंट्स को देखता है, वो पंजाबी बोल रहे हैं तो उनकी तरह बोलने की कोशिश करता है। सबसे पहला स्टेप उसका क्या होता है, बैबलिंग क्या होता है, वो ब ब धीरे धीरे ऐसे बोलना शुरू करता है और उनके तरह बोलते बोल, जैसे कि स्टार्टिंग होती है बैबलिंग के बाद वो उनको कॉपी करता है। क्लियर? तो बिल्कुल वो इस चीज़ का ध्यान नहीं रखता कि सिस्टमेटिक प्रैक्टिस, सिस्टमेटिकली कैसे बोलना है। जैसे उसके पेरेंट्स बोलते हैं वो बिल्कुल उनको कॉपी करता है, उनको बोलता है, एक नेचुरल इन्वायरमेंट में उनको उनसे सीखता है। क्लियर?
तो बड़ी आसानी से हम कह सकते हैं कि खेल कूद में जब एक बच्चा लैंग्वेज को सीख जाता है, अपनी मदर टंग को सीख, बिल्कुल इसको मदर टंग के साथ हम कहेंगे कि इस प्रोसेस में बच्चा क्या करता है, एक मदर टंग को एक्वायर करता है। वो लैंग्वेज जो उसकी अपनी लैंग्वेज है, उसकी फैमिली की लैंग्वेज है, हम बात करेंगे उसकी सोसाइटी की लैंग्वेज है। क्लियर? तो एक्विजिशन हमें यहाँ से क्लियर होती है कि वो लैंग्वेज जो एक नेचुरल इन्वायरमेंट में हमें सीख, हम सीखते हैं, या फिर बिना सिस्टमेटिक प्रैक्टिस के हम सीखते हैं, वो क्या होती है, एक्विजिशन होती है। देखिए एक्विजिशन वर्ड अगर हम लें तो ये कहाँ से आता है, एक्वायर से आता है। और एक्वायर का मतलब क्या होता है, ग्रहण करना। एक्वायर का मतलब होता है ग्रहण करना, मतलब जब कोई बच्चा लैंग्वेज को ग्रहण करता है that is known as acquisition. Clear? तो इसको हम हमारी फर्स्ट लैंग्वेज भी बोलेंगे, इसको हम हमारी मदर टंग भी बोल सकते हैं, रिलीजियस भी बोल सकते हैं। क्लियर? तो बहुत सारे नाम यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं, तो बिल्कुल इम्पोर्टेंट है, क्लियर है। I hope आप सबको अच्छे से क्लियर होगा कि एक्विजिशन क्या होता है। वो लैंग्वेज जब एक बिना रूल्स के, रेगुलेशन के, ग्रामर के, प्रैक्टिस के सीखी जाती है, बट सीखी जाती है एक खेल कूद में, पेपर पेन लेके ये बच्चा नहीं सीखता है और क्लियर अच्छे से खेलते कूदते हंसते गाते ये लैंग्वेज सीखी जाती है, नेचुरल इन्वायरमेंट में सीखी जाती है और इसको हम मदर टंग भी कहते हैं, जैसे हमारी मातृभाषा। नेक्स्ट अगर हम बात करें, जो लैंग्वेज एक्विजिशन होती है ये एक एक्टिव प्रोसेस होता है। बिल्कुल this is a active process. जो लैंग्वेज एक्विजिशन होती है ये एक एक्टिव प्रोसेस होता है, मतलब उस समय अ, हमारा जो माइंड होता है वो एक्टिव होता है। अब यहाँ पे माइंड के एक्टिव की अगर हम बात कर रहे हैं तो शायद आपके माइंड में क्वेश्चन होगा कि उस समय जो माइंड है वो कौन सी कंडीशन में होता है, वो सबकॉन्शियस होता है, कॉन्शियस होता है या फिर अनकॉन्शियस होता है। देखो अनकॉन्शियस तो बिल्कुल नहीं कहेंगे, हो ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है। अब बात रह जाती है यहाँ पे सबकॉन्शियस की या फिर कॉन्शियस की। तो यहाँ पे एक चीज़ हमें पता है, जब मैंने आपको अभी अभी बताया कि एक्विजिशन क्या होती है, तब आपने सुना होगा मैंने आपसे कहा कि यहाँ पे बच्चा बिना किसी आ, हम कहेंगे कि बिना किसी एफर्ट्स के जो लैंग्वेज सीखता है, हंसते खेलते गाते सीख जाता है, वो लैंग्वेज क्या, उसको हम क्या बोलते हैं, एक्विजिशन बोलते हैं। एक्वायर कर लेता है, खुद ब खुद ग्रहण कर लेता है, उसमें वो कोई प्रैक्टिस नहीं करता, कोई सिस्टमेटिक वे में उसको अच्छे से ग्रामर नहीं पढ़ता, कुछ नहीं पढ़ता, बस वो अपने पेरेंट्स को देखता है, उनकी तरह बोलने की कोशिश करता है, उस इन्वायरमेंट में, नेचुरल इन्वायरमेंट में सीख जाता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ से क्लियर हो गई होगी कि यहाँ पे उस बच्चे के कोई भी एफर्ट्स नहीं लग रहे, वहाँ पे, यहाँ पे बच्चे को मेहनत नहीं कर, करनी पड़ रही, ठीक है। यहाँ पे ये तो क्लियर है कि ये एक्विजिशन है वो एक्टिव प्रोसेस है, बट यहाँ पे एफर्ट्स नहीं लग रहे। अगर एफर्ट्स नहीं लग रहे तो कौन सा माइंड यहाँ पे काम कर रहा होगा, सबकॉन्शियस माइंड। तो कौन सा माइंड हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, सबकॉन्शियस माइंड जब एक एक्विजिशन की बात हो रही है तो सबकॉन्शियस माइंड उस समय एक्टिव होता है एक बच्चे का, जिससे क्या होती है, लर्निंग हो, Acquisition होती है फर्स्ट लैंग्वेज की, मदर टंग की। क्लियर? तो इसको हम कहेंगे, जैसे कि मैंने अभी अभी अब बताया कि आपको इसको आप लैंग्वेज वन के साथ ज़रूर रिप्रेजेंट करेंगे, तो बिल्कुल लैंग्वेज फर्स्ट इसको नेचुरली कहा जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे हमें देखने को मिलता है कि during acquisition a child is not aware about the grammar rules. बिल्कुल अभी अभी हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ के आए हैं कि अगर एक्विजिशन हो रही है एक बच्चे की, एक बच्चा सीख रहा है, ग्रहण कर रहा है, खुद ब खुद ले रहा है, तो उसमें ग्रामर रूल्स के प्रति वो अवेयर नहीं होता, बट उसको अच्छे से पता होता है कि वो सही बोल रहा है या गलत बोल रहा है, वो खुद को करेक्ट करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक लड़की है, तीन से चार साल की लड़की है, वो अपने आप को कैसे बताएगी कि मैं वहाँ पर बैठी थी? क्लियर? तो वो खुद ब खुद अपने नेम के, अपनी जब वो अपनी बात कर रही है तो वो थी लगाएगी, क्योंकि उसने देखा है कि वो भी एक फ़ीमेल है, उसके मदर भी फीमेल है, वो खुद के लिए थी लगाती हैं, तो मुझे भी यही वर्ड को यूज़ करना है। अगर वो ऐसा बोलती है कि मैं वहाँ बैठा था, तो वो खुद को ऑटो करेक्ट करती है, खुद की गलती खुद निकालती है। मतलब यहाँ पे ग्रामर रूल्स के बिना भी उनको अच्छे से क्लियर होता है कि क्या राइट है और क्या रॉन्ग है, क्योंकि वो बिल्कुल वैसे ही इन्वायरमेंट में बड़े होते हैं। I hope ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी कि ग्रामर रूल्स एक्विजिशन में फॉलो नहीं किए जाते, बच्चा उसके प्रति अवेयर नहीं होता, पर सही और गलत में उसको अंतर ज़रूर पता होता है। क्लियर? नेक्स्ट अगर हम बात करें तो बिल्कुल एक मीनिंगफुल कम्युनिकेशन यहाँ पे हमें देखने को मिलती है एक्विजिशन में, तो बिल्कुल सही मदर टंग है, कंफर्टेबल होकर यहाँ पे बात की जाती है, मीनिंगफुल कम्युनिकेशन आपको देखने को मिलेगी। और बात की जाए तो एक्विजिशन के बारे में, Acquisition of a language require meaningful communication in the language which is not natural communication, sorry, which is called natural communication. तो एक्विजिशन क्या है? लैंग्वेज है। क्लियर? एक हम बात कर रहे हैं, कम्युनिकेशन कर रहे हैं, अपनी मदर टंग में कम्युनिकेशन कर रहे हैं, हिंदी में कम्युनिकेशन कर रहे हैं, वी आर कंफर्टेबल, अच्छे से हम बोल सकते हैं, हमें पूरा कॉन्फिडेंस है कि अगर हम हिंदी में बात करेंगे और अगर हम इंग्लिश में बात करेंगे तो इंग्लिश के कंपैरिजन हम हिंदी को ज़्यादा अच्छे से और सही वे से बोल सकते हैं, उसके साथ अपने व्यूज़ को अच्छे से रिप्रेजेंट कर सकते हैं कंपैरिजन देन इंग्लिश, क्योंकि हमें पता है कि हिंदी हमें प्रॉपर वे से आती है, this is our first language और mother tongue comparison than English. बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं प्रॉपर वे से स्टडी करने के बाद भी उनकी जो इंग्लिश कम्युनिकेशन है उसमें उन्हें प्रॉब्लम देखने को मिलती है। अगर आपको अच्छे से इंग्लिश आती है तब भी आप अपनी मदर टंग में आप खुद अगर नोटिस करो तो आप अपनी मदर टंग में ज़्यादा कंफर्टेबल फील करोगे। क्लियर? तो ज़रूर वहाँ पे हमें एक अच्छे से मीनिंगफुल कम्युनिकेशन देखने को मिलती है, जिसको हम नेचुरल कम्युनिकेशन भी कह सकते हैं। तो ये कुछ बातें हैं जो हमें एक्विजिशन के बारे में अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। देखिए, एक्विजिशन कुछ नहीं है, एक्वायर वर्ड से बना है और साथ ही में हम ये कहेंगे कि अगर ये वर्ड एक्वायर से बना है तो एक्वायर का मतलब क्या होता है? ग्रहण करना। अगर एक्वायर का मतलब ग्रहण करना होता है तो ग्रहण किया जाता है। वो लैंग्वेज जो बच्चा खुद ग्रहण कर लेता है, खुद ले लेता है, that is acquisition. मतलब बिना किसी रूल्स के, बिना किसी ग्रामर रूल्स के, सिस्टमेटिक प्रैक्टिस के, सिस्टमेटिक अरेंजमेंट्स के वो बच्चा इसको सीखता है। साथ ही अगर बात करें तो बिल्कुल एक एक्टिव माइंड का प्रोसेस है। ये क्वेश्चन आता है कि सबकॉन्शियस या कॉन्शियस में बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि एक्विजिशन में कौन सा माइंड एक्टिव होता है। तो किसी भी वे से यहाँ पे क्वेश्चन हो सकता है। हो सकता है आपका आंसर्स में क्वेश्चन कॉन्शियस सबकॉन्शियस पूछ लिया जाए, फिर आपको क्वेश्चन में ही दे दिया जाए। तो बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आपको यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। प्रीवियस क्वेश्चन पेपर अगर आप चेक करेंगे तो ज़रूर मिलेंगे भी। तो इस चीज़ को ज़रूर माइंड में रखेंगे कि जो एक्विजिशन है वो सबकॉन्शियस माइंड में होती है, सबकॉन्शियस माइंड में होती है। क्लियर? तो एक्विजिशन आई होप आप सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि एक्विजिशन क्या होती है। वो जो हम एक बच्चा सीखता है अपने नेचुरल इन्वायरमेंट से बिना रूल्स और रेगुलेशंस के। क्लियर? आगे बात करते हैं learning के बारे में। जो learning होती है हमेशा सेकेंड लैंग्वेज के लिए। देखिए अब यहाँ पे हम एक बात करें, जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि तीन से चार साल तक का बच्चा, तीन से चार साल तक का बच्चा क्या करता है, अपने घर पे रहता है, पेरेंट्स के साथ रहता है, अपनी सोसाइटी में रहता है और बिल्कुल उसी वे से बोलता है। अगर वो राजस्थान में है तो वो राजस्थानी लैंग्वेज को बोलने की कोशिश करता है, पंजाब में है तो पंजाब भी बोलता है। तीन से चार साल का बच्चा बिल्कुल करेक्ट अच्छे से पकड़ बना लेता है अपनी फर्स्ट मदर लैंग्वेज पर, mother tongue language, mother tongue पर। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें learning की, सेकंड की, तो उसके बाद क्या होता है, बच्चा स्कूल जाना शुरू करता है। स्कूल्स में जाके आ, हमें पता है कि उसका जो इन्वायरमेंट है वो वहाँ पे चेंज होता है। सेकेंड लैंग्वेज सीखनी शुरू करता है। अगर वो स्कूल जाता है तो उसको हिंदी या इंग्लिश सिखाई जाती है। जैसे कि हम देखते हैं आज के टाइम में अगर एक साइड पर बच्चे को हिंदी में अ आ पढ़ाया जा रहा है तो दूसरी ही साइड में उसको ए बी भी, ए बी सी भी पढ़ाया जा रहा है। तो बिल्कुल ये चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं। Learning क्या होती है, सेकेंड लैंग्वेज की होती है। फर्स्ट लैंग्वेज सीखने के बाद, फर्स्ट लैंग्वेज की एक्विजिशन हो जाने के बाद, उसको ग्रहण कर लेने के बाद जब वो थोड़ा आगे बढ़ता है, थोड़ा इन्वायरमेंट में, थोड़ा स्कूल में जाता है बच्चा, जैसे स्कूल में जाकर उसको इंग्लिश सिखाई जाती है, जहाँ अगर हम बात करें मदर टंग उसका हिंदी नहीं है तो हिंदी सिखाई जाती है, तो वो क्या कहलाती है, सेकेंड लैंग्वेज कहलाती है। और सेकेंड लैंग्वेज के लिए हमें सीखना पड़ता है, किसी के पास जाना पड़ता है ताकि वो हमें सिखा सके। फॉर एग्ज़ाम्पल हम हमारी अगर बात करें, मान लीजिए हमें इंग्लिश नहीं आता, या फिर मान लीजिए हमें फ्रेंच नहीं आता, इंग्लिश की बात छोड़िए, फ्रेंच नहीं आता और हम उसे सीखना चाहते हैं। अगर हम फ्रेंच लैंग्वेज को सीखना चाहते हैं तो हम खुद से उसको नहीं सीख पाएंगे हम, क्योंकि हमें उसके स्किल्स के बारे में, उसके स्क्रिप्ट के बारे में, उसके ग्रामर के रूल्स के बारे में नॉलेज नहीं है। तो हमें कोई ऐसा पर्सन चाहिए या फिर हम ऐसे किसी पर्सन के पास जाएंगे जो हमें उस लैंग्वेज के बारे में नॉलेज दे, जो हमें उस लैंग्वेज के बारे में सिखाए कि फ्रेंच लैंग्वेज कैसे बोली जाती है। क्लियर? तो बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, सिंपल वर्ड में अगर हम कहें तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, एफर्ट्स लगा रहे हैं। तो यहीं से आपका एक क्वेश्चन तो अच्छे से क्लियर हो जाता है कि अगर आप सेकेंड लैंग्वेज सीखते हुए मेहनत कर रहे हो, फ्रेंच लैंग्वेज सीखते हुए मेहनत कर रहे हो, इंग्लिश लैंग्वेज सीखते हुए मेहनत कर रहे हो, आपके एफर्ट्स लग रहे हैं, आप अपना पूरा बेस्ट दे रहे हो ताकि आप उसकी लैंग्वेज को अच्छे से सीख सको, तो यहाँ पे आपका जो माइंड है वो कौन सा होगा, कॉन्शियस माइंड होगा। कॉन्शियस माइंड कौन सा होता है, जब हम एफर्ट्स लगाते हैं। तो यहाँ पे बिल्कुल आपका जो माइंड एक्टिव माइंड एक्टिविटी है और यहाँ पे आपका जो माइंड है वो कौन सा एक्टिव होगा, कॉन्शियस माइंड एक्टिव होगा। इसको आगे स्टडी करते हैं, उससे पहले देखते हैं कि language learning is a result of direct instruction in the rules of language. तो बिल्कुल यहाँ पे हम बात कर रहे हैं रूल्स ऑफ लैंग्वेज की। तो वो लैंग्वेज जिसको हम प्रॉपर रूल से, रेगुलेशन से, प्रॉपर सिस्टम सिस्टम से हम उसको सीख रहे हैं, तो वो लैंग्वेज क्या है, learning कहलाती है। वो लैंग्वेज learning कहलाती है जब हम रूल्स को अच्छे से सीखते हैं, समझते हैं। ये एज के अकॉर्डिंग नहीं होता, आप किसी भी उम्र में कोई भी लैंग्वेज सीख सकते हैं। छोटी उम्र में भी आजकल बच्चे इंग्लिश सीख रहे हैं और बड़ी उम्र में भी आ, कोई भी हम लैंग्वेज सीख सकते हैं। मतलब इसमें एज का कोई भी हम नहीं कहेंगे कि आ, इतनी उम्र का बंदा है, इतनी उम्र का पर्सन है तो वो नहीं सीख सकता, ऐसा कुछ नहीं है। कोई भी एज में हम लैंग्वेज learning कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि यहाँ पे हमारा कॉन्शियस माइंड एक्टिव होता है क्योंकि यहाँ पे हम मेहनत कर रहे हैं, अपना बेस्ट दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आपको ये डाउट अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि ये भी एक एक्टिव प्रोसेस है और यहाँ पे हमारा कौन सा माइंड एक्टिव होता है, कॉन्शियस माइंड एक्टिव होता है, क्योंकि यहाँ पे हम हमारे एफर्ट्स लगा रहे हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें, learning of a language is based upon less communication and more explanation of grammar rules. तो यहाँ पे हमें एक चीज़ देखने को मिलती है, फॉर एग्जांपल अ पर्सन, जब हम इंग्लिश बोलते हैं तो हमारा ध्यान कहाँ होता है कि मैंने जो ग्रामर्स के रूल लगाए वो सही हैं, यहाँ पे वाज ही आना था, यहाँ पे द आना था, तो ऐसे ग्रामर्स के रूल में हम उलझ के रह जाते हैं। तो ये एक्सप्लेन करता है ग्रामर के रूल्स को ज़्यादा और कम्युनिकेशन यहाँ पे हमें कम देखने को मिलती है learning में।
क्योंकि हम जब सेकेंड लैंग्वेज को देखते हैं तो बिल्कुल हम ग्रामर्स के रूल्स को ज़्यादा फॉलो करते हैं। हम अगर कोई सेंटेंस बोलते हैं तो पहले उसको माइंड में सोचते हैं कि यहाँ पे जो मैंने आ, कौन से रूल्स लगाए हैं, यहाँ पे वाज लगेगा या द लगेगा, जो सॉरी is लगेगा, तो ये ऐसे क्वेश्चंस हमारे माइंड में देखते घूमते रहते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे हमें ये चीज़ देखने को मिलती है कि यहाँ पे ग्रामर के रूल्स ज़्यादा होते हैं कम्युनिकेशन के कंपैरिजन। कंफर्टेबल कम्युनिकेशन हमारी मदर टंग में ज़्यादा होती है। अब यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे बहुत बार आ सकता है, आया भी है कि अकॉर्डिंग टू NCF 2005 India की जो लैंग्वेज है इंग्लिश, सॉरी इन इंडिया, यहाँ पे हम ज़रूर ऐड करेंगे इंग्लिश आएगा, तो in India English is a second language. देखिए यहाँ पे यूपी टेट में भी ये क्वेश्चन आ चुका है, बट यूपी टेट में अकॉर्डिंग टू एनसीएफ नहीं पूछा गया था, तो उन्होंने सिर्फ पूछा था कि इंडिया में सेकेंड लैंग्वेज कौन सी है। तो बिल्कुल इंडिया में सेकेंड लैंग्वेज कौन सी है, इंग्लिश है। या फिर ये पूछा जा सकता है कि इंडिया में जो इंग्लिश है वो क्या है, ग्लोबल है, सेकेंड लैंग्वेज है, तो ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस, चार ऑप्शंस आपको दिए जा सकते हैं। तो बिल्कुल इंडिया में जो लैंग्वेज है वो सेकेंड लैंग्वेज है, कौन सी, इंग्लिश। इंग्लिश हमारी सेकेंड लैंग्वेज है। फर्स्ट लैंग्वेज की बात करें हम तो हिंदी हमारी फर्स्ट लैंग्वेज है। क्लियर? तो बहुत सारे बच्चे यहाँ ग्लोब, ग्लोबल में और सेकेंड लैंग्वेज में कंफ्यूज होते हैं, तो I hope आपका ये डाउट अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इंपॉर्टेंट है ये चीज़ आपके माइंड में होनी भी चाहिए। तो एन सी एफ 2005 के अकॉर्डिंग जो सेकेंड लैंग्वेज है हमारी वो कौन सी है, इंग्लिश है। और अगर फर्स्ट लैंग्वेज की बात की जाए तो वो कौन सी है, हिंदी है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं। In acquisition learner focus more on text and less on form. ये तो बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। एक्विजिशन की बात यहाँ पे हो रही है, मतलब ग्रहण की बात यहाँ पे हो रही है, मतलब वो लैंग्वेज जो बच्चे ने खुद ब खुद सीखी है बिना किसी रूल्स के, तो यहाँ पे एक्विजिशन की बात हो रही है। तो इसमें क्या होता है, बच्चे टेक्स्ट पे ज़्यादा फोकस करते हैं। बच्चे टेक्स्ट पे मदर टंग में जब वो बोल रहे हैं तो वे इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करते हैं, मतलब टेक्स्ट की अगर हम बात करें कि उन्होंने क्या बोला, ठीक है, वो क्या बोल रहा है, इस चीज़ पे वो ज़्यादा फोकस करते हैं। किस चीज़ के कंपैरिजन, फॉर्म के कंपैरिजन, रूल्स के कंपैरिजन, ग्रामर के कंपैरिजन। ग्रामर पे उनका इतना ध्यान नहीं होता, फ्रॉम वर्ड पे उतना उनका इतना ध्यान नहीं होता। क्लियर? तो इन सब चीज़ें के आ, मतलब रूल्स के कंपैरिजन वो टेक्स्ट पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, वो इस चीज़ पे ज़्यादा फोकस करते हैं कि वो क्या बोल रहे हैं। आफ्टर that learner की अगर हम बात करें तो लर्निंग में हमें ऑपोजिट देखने को मिलता है। तो Learning अगर हम बात करें हिंदी हिंदी हम बोलेंगे तो हमारा ग्रामर पे इतना ध्यान नहीं होगा, बट अगर हम इंग्लिश बोलेंगे तो हमारा सारा का सारा ध्यान किस पे होगा, फॉर्म पे होगा, रूल्स पे होगा, ग्रामर पे होगा, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पे होगा। क्लियर? तो ये चीज़ें हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें, mother tongue is mostly acquired while second language is mostly learned. Mother tongue होती है जो एक्वायर की जाती है, खुद ब खुद ले ली जाती है, ग्रहण की जाती है, और सेकंड लैंग्वेज होती है जो ज़्यादा से ज़्यादा सीखी जाती है, जो हमें किसी के द्वारा सिखाई जाती है और हम उसको सीखते हैं। तो ये चीज़ हम पहले बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं कि अक्वायर होता है ग्रहण करना, और लर्न, लर्न की अगर हम बात करें लर्न इंग, अगर हम इसको ब्रेक करते हैं लर्निंग को, तो पहले लर्न बनता है फिर इंग बनता है, मतलब लर्न करना, सीखना। तो बिल्कुल इस चीज़ को देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। Clear? Learning is acquire और getting knowledge of subject of a skill by study, experience, instruction. अब ये चीज़ देखिए, ये भी बिल्कुल वही बात है कि जो लर्निंग होती है वो किसी के द्वारा सीखी जाती है। जैसे कि हम फ्रेंच लैंग्वेज की एग्जांपल ले रहे थे, वहाँ पे हमने क्या देखा था कि अगर आप फ्रेंच लैंग्वेज सीख रहे हो तो आप क्या करोगे, प्रॉपर उसके एक सब्जेक्ट की तरह एक स्टडी करोगे। क्लियर? उसके एक्सपीरियंस के, उसमें एक्सपीरियंस आप लेना चाहोगे, उसके इंस्ट्रक्शंस आप लेना चाहोगे, उसके रूल्स फॉलोज करोगे, आप प्रॉपर एक एज अ सब्जेक्ट उसको आप स्टडी करोगे। तो बिल्कुल जैसे कि हम इंग्लिश को एज अ सब्जेक्ट स्टडी करते हैं, आफ्टर that उसको सीखते हैं, और फिर भी हम उतना कंफर्टेबल फील नहीं करते जितना हम हमारी मदर टंग में कंफर्टेबल कम्युनिकेशन कर सकते हैं। तो बिल्कुल कॉन्शियस, कॉन्शियस होता है लर्निंग, एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं जहाँ पे कॉन्शियस माइंड हमारा प्रेजेंट होता है। क्लियर? तो I hope आपको ये तीनों टॉपिक अच्छे से क्लियर हो गए होंगे कि लैंग्वेज क्या है, एक्विजिशन क्या है और लर्निंग क्या है। तो तीनों ही आपको अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, कोई भी डाउट आपका नहीं होगा। बहुत इजी है, बेसिक है। ओवरव्यू अगर हम ले तो लैंग्वेज क्या है, अगर हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं किसी से, कम्युनिकेशन करने के लिए हमें एक माध्यम चाहिए, वो माध्यम है लैंग्वेज। क्लियर? एक्विजिशन क्या है, जब एक बच्चा डायरेक्टली तो अगर हम देखें पंजाब में अगर कोई है तो वो पैदा होते ही तो पहली गल पहली बात तो वो बोलने नहीं लग जाता। आफ्टर that अगर हम देखें तो सबसे पहले वो पंजाबी को सीखता है, पंजाबी को ग्रहण करता है, उसमें पंजाबी लैंग्वेज प्रॉपर वे तीन से चार साल तक वो प्रॉपर वे में एक पंजाबी लैंग्वेज बोलना सीख जाता है बिल्कुल सही तरीके से। आफ्टर that वो सेकंड लैंग्वेज को सीखता है, लाइक हिंदी को या पंजाब सॉरी इंग्लिश को, तो वो कहलाती है लर्निंग। जब वो रूल्स को फॉलो करता है, ग्रामर्स को फॉलो करता है, अच्छे से एज अ सब्जेक्ट स्टडी करता है, बिना रूल्स रेगुलेशन के जो वो लैंग्वेज सीखता है, एक्वायर करता है, ग्रहण करता है, वो एक्विजिशन कहलाती है।
क्लियर? तो देखिए बिल्कुल इजी है, बिल्कुल भी कुछ हमें यहाँ पे डिफिकल्ट नज़र नहीं आ रहा। बट एग्जाम में क्या होता है, क्वेश्चन को घुमा फिरा कर आपको आपके सामने पेश किया जाता है, जिससे आप कंफ्यूज हो जाते हैं। तो Learning और Acquisition के बारे में जो भी मैंने आपको डिटेल में इसलिए बताया ताकि आप एग्ज़ाम में कंफ्यूज ना हो सकें, और आपकी जो अगर आपके पास क्वेश्चन घुमा फिरा के भी आ जाता है तो आप उसको ईजिली कवर कर सकें। और भी डिटेल में इस टॉपिक को कवर करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, और कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट टॉपिक में, सॉरी नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक को डिटेल में अच्छे से स्टडी करेंगे, आगे कंटिन्यू करेंगे। क्लियर? तो चलिए आज लिए आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you.